नमस्कार दोस्तों, मैं वीरेंद्र सिंह राजपूत MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम लोग PAT AG 123 group के Previous Year paper के फिजिक्स पोर्शन को सॉल्व करने वाले हैं और ये जो पेपर हम आज सॉल्व करने वाले हैं ये 15 अक्टूबर 2022 की फर्स्ट शिफ्ट में आया था। तो आइए हम लोग बिना किसी देरी के इसे सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला question, which of the following statement is not correct. सबसे पहली चीज तो हमें यही ध्यान देना है कि इस not correct पे बच्चों का ध्यान थोड़ा कम जाता है। जैसे ही क्वेश्चन आता है तो बच्चा उसमें सही ऑप्शन ढूँढने लग जाता है और उसे तुरंत मार्क करके आगे बढ़ जाता है। लेकिन आप लोगों को यहां ध्यान देना है इस not correct के ऊपर। Not correct मतलब हमें इनमें से गलत वाला सेंटेंस पिकअप करना है और वही हमारा सही आंसर होगा। चलिए तो हम पढ़ते हैं which of the following statement is not correct with the reference to friction. Friction के हिसाब से कौन सा सेंटेंस गलत है? तो work done by friction is negative, जो कि बिल्कुल सही है, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। The value of rolling friction is higher than that of sliding friction. हम जानते हैं कि जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है यानी जो सर्पी घर्षण होता है वो लोटनिक घर्षण या लोटन घर्षण से ज्यादा होता है। लेकिन ये क्या बोल रहा है, the value of rolling friction यानी रोलिंग घर्षण, जिसको हम लोटनिक घर्षण या लोटन घर्षण कहते हैं, इसका मान ज्यादा है सर्पी घर्षण से यानी फिसलने वाले घर्षण से ज्यादा है। तो ये सेंटेंस आपका एक गलत है, तो यही हमारा आंसर होगा। Option number B will be our answer. आगे भी आप चाहें तो दोनों सेंटेंस पढ़ सकते हैं, जैसे force of friction acts opposite to the direction of friction, यानी घर्षण की जो दिशा होती है वो विपरीत दिशा होती है गति से। Friction opposes the relative motion of two surface, दो सतहों के आपेक्षिक गति का विरोध करता है घर्षण, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। चलिए तो हम समझ चुके हैं कि सर थर्ड और फोर्थ ऑप्शन भी सही है और केवल हमारा आंसर है बी वाला, क्योंकि हम जानते हैं सर्पी घर्षण का मान ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the value of force of friction is highest. हमको घर्षण बल का मान अधिकतम होता है, उच्चतम होता है किन किन सतहों के बीच में, तो हम जानते हैं सर जब दो ठोस की सतह होती है तो ही हम घर्षण की बात ज्यादा करते हैं। ठीक है, तो घर्षण कब लगता है बेटा, तो दो सॉलिड सरफेस के बीच में हम घर्षण की बात करते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, what is the value of electric carrying force of Leclanche cell. Sir ये जो विद्युत वाहक बल है इलेक्ट्रिक कैरिंग फोर्स, इसको इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी आप बोल सकते हैं, ईएमएफ।
लेक्लांशी सेल का ईएमएफ कितना है? तो हम जानते हैं लेक्लांशी सेल को ही हम ड्राई सेल भी कहते हैं, शुष्क सेल। और इसका जो ईएमएफ होता है बेटा वो होता है 1.5 वोल्ट। ठीक है, तो बिल्कुल एक डेटा बेस्ड क्वेश्चन है, सीधा सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछा गया है। आगे देखिए, which of the following statement regarding light is not correct. अब पहली नजर में इसके चारों ऑप्शंस आपको सही नजर आते हैं। Which of the following statement regarding light is not correct, आपको इसमें भी गलत सेंटेंस ही चूज करना है। सबसे पहला क्वेश्चन है, the wavelength of light is between 3800 angstrom to 7900 angstrom. ठीक है, तो 380 नैनोमीटर से 790 नैनोमीटर। तो बेटा एक्चुअल जो एनसीईआरटी इसको देता है वो देता है 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर के बीच में। लेकिन प्रैक्टिस में हमको ऐसा देखने को मिलता है कि इसकी वैल्यू 380 नैनोमीटर तक नीचे भी जा सकती है और 700 से ज्यादा 780 नैनोमीटर तक ऊपर भी जा सकती है। लगभग सभी किताबें जो रेंज देते हैं इसकी वो मिनिमम 780 और मैक्सिमम 700, मिनिमम 380 और मैक्सिमम 780 तक जाती है। लेकिन यहां जो ऑप्शन इन्होंने दे रखा है 790 दे रखा है, इसी वजह से ये ऑप्शन गलत है, क्योंकि जो मैक्सिमम हम रेंज मान लेते हैं उससे भी ज्यादा इन्होंने वेवलेंथ का वैल्यू दे दिया है यहां पर, तो ये तो ऑप्शन गलत हो गया सर। दूसरा देखिए, light is a transverse wave, तो हम जानते हैं सर ट्रांसवर्स वेव इस तरह की वेव होती है जो इस तरह से ट्रेवल करती है और लाइट इसी तरह से ट्रेवल करती है, तो ये ऑप्शन तो सही हो गया। The speed of light is maximum in vacuum, ठीक है, जो प्रकाश की चाल है वो निर्वात में सबसे ज्यादा होती है, ये बात भी बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन हम देखें, the medium whose refractive index is high, the speed of light is less in that medium. जिस माध्यम का अपवर्तनांक ज्यादा होता है उसमें प्रकाश की चाल कम होती है। और ये भी हम लोग देखते हैं कि जब हम सघन माध्यम में प्रकाश को भेजते हैं तो प्रकाश का वेग और उसकी तरंगदैर्ध्य दोनों कम हो जाती है। तो ये भी ऑप्शन हमारा सही है। तो हमारे पास एकमात्र ऑप्शन है जो गलत है, वो है ऑप्शन नंबर ए। तो option number A will be our answer. आगे बढ़े हम, tungsten is used in electric bulbs because, तो सर टंगस्टन का यूज हम लोग इलेक्ट्रिक बल्ब में करते हैं। बल्ब के अंदर जो एक तार लगा होता है जो ग्लो करता है वो टंगस्टन का बना होता है बेटा। तो टंगस्टन जो है उसी से इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट बना होता है। ये क्वेश्चन कैंसिल हो चुका क्वेश्चन था, लेकिन एक नॉर्मल क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको पता भी होना चाहिए। तो टंगस्टन का यूज हम क्यों करते हैं? तो टंगस्टन का यूज हम क्यों करते हैं, इसके चार ऑप्शन है, चारों पढ़ लेते हैं सर, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, जो कि सही बात है। इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई ही होना चाहिए, क्योंकि जब हम इलेक्ट्रिक बल्ब को लगाते हैं, स्विच ऑन करते हैं, तो उससे करंट पास होता है और टंगस्टन बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है और लाइट रेडिएशंस को एमिट करता है। तो अगर इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होगा तो ये टंगस्टन गर्म होते ही पिघलना लग जाएगा, इसलिए मेल्टिंग पॉइंट इसका हाई होना बहुत जरूरी है और रेजिस्टेंस भी इसका हाई होना जरूरी है। तो ऑप्शन नंबर ए अपना सही है। रेजिस्टेंस हाई होना इसलिए जरूरी है क्योंकि रेजिस्टेंस अगर हाई होगा तो ही उससे जब धारा प्रवाहित होगी, करंट पास होगा, तो रेजिस्टेंस के कारण ही वो हीट प्रोड्यूस करेगा, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग के हिसाब से। ठीक है, तो बिजली के बल्ब में टंगस्टन का जो प्रयोग करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि उसका गलनांक और प्रतिरोध दोनों उच्च होता है, इसलिए। क्लियर है सबको? चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। Which of the following statement is not correct? यहां भी हमको not correct यानी गलत सेंटेंस इसमें से छांटना है बेटा। सबसे पहला है electric motor converts electrical energy into mechanical energy. घर में बेटा जो मोटर लगी होती है जो हमारे लिए काम करती है, हम पंखे के अंदर एक मोटर लगी होती है, हम उसे करंट देते हैं यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं, विद्युत ऊर्जा देते हैं, और बदले में वो पंखा घुमाता है। जो मोटर है पंखे को घुमाता है, एक मैकेनिकल वर्क करके हमको देता है, एक कार्य करके देता है। मतलब वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल रहा है, तो बिल्कुल सही है। दूसरा देखें, electrical cell convert chemical energy into electrical energy. जो हमारे पास ड्राई सेल की हम बात करें, लेक्लांशी सेल थोड़ी देर पहले हमने क्वेश्चन में देखा, तो सर वो जो सेल लगा होता है रिमोट में हमारे, उस सेल के अंदर केमिकल्स भरे होते हैं और जब हम उस सेल को किसी डिवाइस में लगाते हैं तो वो केमिकल की जो एनर्जी है, केमिकल एनर्जी, वो हमको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है और हम उसे यूज करते हैं। मतलब हम सेल लगाते हैं तो उसमें करंट प्रोड्यूस हो जाता है और मशीन काम करने लगती है। तो ये भी बिल्कुल सही है सर, दोनों ऑप्शन सही है, लेकिन हमको तो गलत वाला चूज करना है यहां पर। तीसरा ऑप्शन देखिए, rectifier converts DC to AC, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि रेक्टिफायर वो होता है जो एसी को डीसी में बदल दे। अब एसी क्या होता है सर? ऐसा करंट जो बार-बार अपनी डायरेक्शन बदल रहा हो वो एसी, और ऐसा करंट जो एक ही डायरेक्शन में चल रहा हो वो डीसी। तो रेक्टिफायर क्या करता है, एसी को डीसी में बदलता है, यानी अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में बदलता है, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलता है। ठीक है, तो rectifier converts DC to AC एक गलत है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, इसीलिए यही हमारा आंसर भी होगा। Generator converts mechanical energy into electrical energy. जो जनरेटर है वो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which of the following direction does the normal force of a body placed on a plane surface always act. निम्न में से किस दिशा में समतल सतह पर रखे पिंड का सामान्य बल हमेशा कार्य करता है, नॉर्मल फोर्स हमेशा काम करता है। तो इसको हम समझें, नॉर्मल फोर्स एक प्लेन हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर किधर लग रहा है, तो सर इसका वेट mg लगता है नीचे की तरफ, और इस पे जो नॉर्मल लगता है बेटा वो ऊपर की तरफ लगता है। ऊपर की तरफ का मतलब है इस प्लेन से 90 डिग्री के एंगल पर। अब क्या डायरेक्शंस इसमें बताई जा रही है एन की, कि नॉर्मल फोर्स एन की डायरेक्शन क्या बताए, तो देखिए सबसे पहले बोल रहा है opposite parallel to the surface. मान लीजिए सरफेस है, इस डायरेक्शन में हम सरफेस को मान लेते हैं, तो ये पैरेलल होगी और अपोजिट टू the surface होगी। सरफेस के पैरेलल भी है लेकिन इसका डायरेक्शन अपोजिट है, जो कि बिल्कुल गलत है। पैरेलल टू द सरफेस मतलब सरफेस के पैरेलल में ही है, ये भी गलत है। In line with the surface, parallel भी नहीं, सरफेस के लाइन में ही। चौथा ऑप्शन देखिए आप, ये भी नहीं कह रहा है वो, वो कह रहा है सर सरफेस के लाइन में ही है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत है। तो एक ही ऑप्शन हमारे पास सही बचता है, अपोजिट टू ग्रेविटी। यहां पर जो ग्रेविटी है बेटा वो नीचे की तरफ लग रही है और नॉर्मल उसके अपोजिट लग रहा है, तो option number C will be the correct option. इसका आंसर जब आंसर शीट आई थी तो उन्होंने डी ऑप्शन लगा रखा था, लेकिन आप इसको याद रखिएगा, नॉर्मल जो है ये हमेशा सरफेस से 90 डिग्री पर लगता है। ठीक है, तो ये अपोजिट टू ग्रेविटी लगेगा प्लेन हॉरिजॉन्टल सरफेस के लिए। चलिए आगे हम लोग बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ये आपको हिंदी में भी समझ में आ गया होगा कि नॉर्मल फोर्स, नॉर्मल बल, सामान्य बल कहां लगेगा, तो गुरुत्वाकर्षण के विपरीत लगेगा। अगला क्वेश्चन है, the working mechanism of which of the following is not based on thermal effect of current. Thermal effect of current या heat, heating effect of current एक ही चीज है। करंट पास करने की वजह से डिवाइस का गर्म हो जाना या इलेक्ट्रिकल कंडक्टर का गर्म हो जाना, ये है हीटिंग इफेक्ट या थर्मल इफेक्ट।
तो देखिए इसमें पहला ऑप्शन है इलेक्ट्रिकल बेल का, यही हमारा आंसर है, क्योंकि इट इज नॉट बेस्ड, धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर, तापीय प्रभाव पर विद्युत बेल जो है, इलेक्ट्रिक बेल, ये काम नहीं करती, ये एमईसी पर बेस्ड है, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। इसमें चुंबकीय क्षेत्र बनता है, ऊष्मा उत्पन्न नहीं होती। इलेक्ट्रिकल आयरन यानी घर में जो प्रेस होती है जिससे हम लोग कपड़ों को प्रेस करते हैं, वो प्रेस हीटिंग इफेक्ट पर काम करती है। एक केटल होती है बेटा, जो केटली होती है, वो भी पानी को गर्म करने के लिए हम यूज करते हैं, वो भी हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट पर बेस्ड है। और फ्यूज वायर भी हम जानते हैं हीटिंग इफेक्ट पर बेस्ड है। ठीक है, तो एक ऑप्शन है हमारे पास इलेक्ट्रिक बेल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। The main reason for the use of ball bearing in machine is. हम जो बॉल बेयरिंग का यूज करते हैं बेटा, उसका मेन कारण क्या है? ताकि सर्पी घर्षण न लगकर लोटनिक घर्षण लगे। हम अगर बॉल्स रख देते हैं धातु की बनी हुई, तो अब ये बॉल्स इस पे सतह पर लुढ़कने लगती है, तो जो घर्षण लगता है वो लोटनिक घर्षण लगने लग जाता है, लोटन घर्षण लगने लग जाता है, यानी रोलिंग फ्रिक्शन लगने लग जाता है। तो इसीलिए हम बॉल बेयरिंग का उपयोग करते हैं ताकि सर्पी घर्षण ना लगे, स्लाइडिंग फ्रिक्शन ना लगे। तो लोटनिक घर्षण सर्पी घर्षण में परिवर्तित करने के लिए, ये तो बिल्कुल ही गलत है। सर्पी घर्षण लोटनिक घर्षण में परिवर्तित करने के लिए, जो कि बिल्कुल सही है, to convert spiral friction into rolling friction. तो सर हम रोलिंग फ्रिक्शन में बनाना चाहते हैं, option number B will be the correct option. Next question, which of the following statement is not correct? Not correct, इसमें भी हमको गलत वाला ढूंढना है। According to Joule's law of heating, Joule का लॉ ऑफ हीटिंग है क्या? आप सब जानते होंगे कि जो हीट प्रोड्यूस्ड है, जो ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, it is equal to I square R T. ये फॉर्मूला है, इसमें I current है यानी विद्युत धारा, आर रेजिस्टेंस है यानी प्रतिरोध, और टी जो है बेटा ये है समय। तो हम देखें क्या बोल रहा है ये, the heating produced in resistor is directly proportional to the resistance. जो प्रतिरोधक में ऊष्मा उत्पन्न हो रही है वो प्रतिरोध के अनुक्रमानुपाती है, समानुपाती है, जो कि हम देख रहे हैं कि बिल्कुल सही है। हीट जो है प्रतिरोध के समानुपाती है, तो पहला ऑप्शन तो हमारा सही है।
दूसरा बोल रहा है heat produced is directly proportional to the time, तो क्या ये समय के भी समानुपाती है? बिल्कुल सही बात है, इसके भी अनुक्रमानुपाती है। ऑप्शन नंबर सी देखिए, देखिए बी भी सही हो गया। The heat produced is directly proportional to the square of electric field intensity. Sir इसका तो हीट से कोई लेना देना ही नहीं है दूर दूर तक। हीट जो है करंट के स्क्वायर पे डिपेंड करती है, इंटेंसिटी पे, यानी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करती। तो ये जो ऑप्शन नंबर सी है ये गलत है। Heat is directly proportional to the square of current, ये भी सही है। मतलब जो गलत ऑप्शन जिसे हम ढूंढ रहे थे वो है ऑप्शन नंबर सी, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, in which of the following direction is the force of friction always present. इन सभी में से कौन सी डायरेक्शन है फ्रिक्शन की जिसमें फ्रिक्शन हमेशा लगता है? तो इनवर्स ऑफ ग्रेविटी लगता है, तो इनवर्स ऑफ ग्रेविटी तो नॉर्मल लगता है बेटा, फ्रिक्शन नहीं लगता। In the opposite direction of force, force के अपोजिट डायरेक्शन में, perpendicular to the direction of force, ये भी गलत है। In in the direction of force, force के डायरेक्शन में, तो सर बल हमेशा, जो घर्षण बल है हमेशा बाह्य बल की विपरीत दिशा में लगता है, in the opposite direction of force. यहां हम अगर देखें, आपने देखा भी होगा इसको डायरेक्शन में कि अगर हम बाह्य बल F को इधर लगा रहे हैं तो घर्षण हमेशा इस दिशा में, विपरीत दिशा में लगता है। क्लियर है क्या बात ये? चलिए आगे देखें हम, which of the following friction force has the highest value. तो हम जानते हैं बेटा स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है उसकी वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, स्थैतिक घर्षण का मान सबसे ज्यादा होता है। आपने डेफिनेटली नोट्स में ये बात पढ़ी होगी। आगे देखिए, which of the following phenomena and property of light is not correctly matched. कौन सा मैच करेक्ट नहीं है? तो सबसे पहले red appearance of sun at sunrise scattering की वजह से होता है, यानी सूर्योदय के समय या सूर्यास्त के समय जो आसमान है लाल दिखाई देता है, सूर्य लाल दिखाई देता है, तो प्रकीर्णन उसका कारण है, बिल्कुल सही बात है। When the pencil is immersed in water, the appearance of pencil is bent, refraction की वजह से ये घटना होती है कि पेंसिल को अगर हम पानी में डुबो दे तो पेंसिल हमें मुड़ी हुई दिखाई देती है, अपवर्तन के कारण होता है, बिल्कुल सही है।
Glare of crack total internal reflection की वजह से होता है कि जो सर कहीं भी दरार आती है उसका चमकना, ये भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन टीआईआर की वजह से होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से होता है, ये भी बात सही लिखी है। लास्ट ऑप्शन है ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स, तारों का टिमटिमाना अपवर्तन की वजह से होता है, और यहां लिखा गया है परावर्तन यानी रिफ्लेक्शन, जबकि ये होता है ड्यू टू रिफ्रैक्शन। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर डी हमारा गलत है और हमें गलत ही आंसर पिक करना है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर होगा। क्लियर है? Which of the following friction force has the highest value? अभी थोड़ी देर पहले ये क्वेश्चन हमने देखा था, बस ऑप्शन थोड़े से अलग थे, पर इसमें भी आंसर वही रहेगा। स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू हमेशा सबसे ज्यादा होती है जितने भी फ्रिक्शन है उनमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है the value of coefficient of friction is equal to which of the following. Sir जो हमारे पास घर्षण गुणांक है वो किसके बराबर है? तो sir cosine of friction angle. तो सर आपको याद होगा घर्षण कोण में हम लोगों ने पढ़ा था म्यू बराबर टेन लैम्डा या म्यू एस बराबर tan lambda. Coefficient of static friction is always equal to the tangent of angle of friction. स्थैतिक घर्षण गुणांक का मान हमेशा घर्षण कोण की स्पर्शज्या के बराबर होता है। तो ये घर्षण कोण की स्पर्शज्या है, tangent of angle of friction है। Option number C will be the correct option. ये स्पर्शज्या है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। What is the value of resistance between two coils of in an ideal transformer? Sir एक आदर्श ट्रांसफार्मर की दोनों कुंडलियों के बीच में प्रतिरोध कितना होता है? तो बेटा बीच में जो प्रतिरोध होता है दोनों कुंडलियों में वो अनंत होता है। दो कुंडलियां होती है ट्रांसफार्मर में और उनके बीच में हम बहुत ज्यादा प्रतिरोध लगा देते हैं ताकि करंट एक जगह से दूसरी जगह तक फ्लो ना हो पाए, उनको हम इंसुलेटेड रखते हैं, इसलिए हम बोलते हैं कि इनके बीच में जो प्रतिरोध होता है वो अनंत होता है। ठीक है, चलिए आगे देखें हम लोग इनफाइनाइट यानी ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है। What is the value of resistance of both the coil in an ideal transformer? अब देखो ध्यान से, आदर्श ट्रांसफार्मर में दोनों कुंडलियों का प्रतिरोध कितना होता है, दोनों कुंडलियों का प्रतिरोध कितना है, बीच में प्रतिरोध नहीं पूछा जा रहा है। तो कुंडलियों का जो प्रतिरोध होता है बेटा वो शून्य होता है, जीरो होता है। मतलब जो दो कुंडलियां हैं उनका प्रतिरोध तो जीरो है, लेकिन उनके बीच में प्रतिरोध हमने अनंत लगा रखा है। अनंत का मतलब होता है कि बहुत सारा प्रतिरोध लगा रखा है।
चलिए, who gave the theory of intensity of scattering of light is inversely proportional to the fourth power of wavelength. ये रेले नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने स्कैटरिंग टॉपिक में ये लॉ दिया था, रेले स्कैटरिंग लॉ। रेले ने प्रकीर्णन को समझाने के लिए, प्रकीर्णन की तीव्रता को निकालने के लिए ये नियम दिया था कि प्रकीर्णन की तीव्रता आई जो है वो तरंग दैर्ध्य की चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब सर जिस कलर की वेवलेंथ जितनी ज्यादा होगी उसकी तीव्रता उतनी ही कम होगी। जैसे मतलब उसकी तीव्रता मतलब हम कलर की तीव्रता नहीं, कलर की स्कैटरिंग की तीव्रता, उसके प्रकीर्णन के होने की तीव्रता की बात कर रहे हैं कि सर लाल रंग की तरंगदैर्ध्य बहुत ज्यादा है तो उसके प्रकीर्णन की तीव्रता बहुत कम है, मतलब उसका प्रकीर्णन बहुत कम होगा, वो फैलेगा बहुत कम। क्लियर है? तो ये रेले नाम के साइंटिस्ट ने दिया था, तो option number D will be our correct option. ये आपने डेफिनेटली पढ़ा होगा अपने नोट्स में, बहुत ही कॉमन लॉ है ये। Which of the following statement is not correct? फिर हमें एक गलत सेंटेंस ढूंढना है इनमें से। तो इसने कहा है सर मार्जिनल फ्रिक्शन, इसी को हम लिमिटिंग फ्रिक्शन भी बोलते हैं, depends on the nature of surface of contact. तो सर घर्षण जो है सतह की प्रकृति पर निर्भर करता है, जो कि बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन नंबर ए तो सही है सर। The marginal friction जो है is proportional to the normal acting on the surface. तो सर घर्षण जो है ये सामान्य प्रतिक्रिया यानी नॉर्मल रिएक्शन फोर्स के समानुपाती होता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। Marginal friction depends on the area of contact. Sir area के ऊपर तो घर्षण डिपेंड नहीं करता, तो ऑप्शन नंबर सी तो हमारा गलत हो गया। Lubricant are used to reduce friction. Sir घर्षण को कम करने के लिए हम लोग ल्यूब्रिकेंट यानी स्नेहक का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शन सही है सी ऑप्शन को छोड़ करके, और हमें गलत वाला ही पिक करना था, तो option number C will be our answer. Clear है? आगे बढ़े। The action of semiconductor is called doping. Sir semiconductor में डोपिंग का मतलब क्या होता है? तो सेमीकंडक्टर के अंदर इंप्योरिटी मिलाना, अशुद्धियाँ मिलाना कहलाता है डोपिंग। ठीक है, तो क्या है सर ये? मेकिंग द ड्राइवर्स, उनको driver banana, increase the accuracy of, boost the superconductor, increase the impurity of. तो हम इंप्योरिटी को, अशुद्धियों को बढ़ा देते हैं। अशुद्धियाँ बढ़ाने की जो क्रिया है अर्धचालकों में, उसी को हम लोग कहते हैं डोपिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is not correct regarding the voltaic cell. Sir voltaic cell के बारे में क्या बात है? सर वोल्टेइक सेल हम लोग जिंक और कॉपर के इलेक्ट्रोड को लेकर के सेल बनाते हैं। जिंक और कॉपर दो इलेक्ट्रोड इसके अंदर होते हैं बेटा। तो ये पहला ही ऑप्शन बोल रहा है not correct, हमको ढूंढना है, पहला ही गलत है। Anode is made of carbon. Sir carbon से एनोड बना होता है जो कि बिल्कुल गलत है। कार्बन का एनोड होता ही नहीं, एनोड कैथोड तो जिंक और कॉपर के होते हैं। Sulphuric acid is in the form of electrolyte. Sir electrolysis के लिए, विद्युत अपघटन के लिए हम सल्फ्यूरिक एसिड का यूज करते हैं, बिल्कुल सही है। एच टू एस ओ फोर का सॉल्यूशन भरा होता है सेल के अंदर। The cathode is made of copper. तो सर कॉपर जो है वो कैथोड का काम करता है और जिंक एनोड का काम करता है। तो ये सी से कॉपर, सी से कैथोड, आप ऐसे याद भी रख सकते हैं इसको। और जिंक जो है, जिंक का होता है एनोड। आगे देखें, the value of electric carrying force is 1.08 volt. तो सर विद्युत वाहक बल का जो मान है यहाँ 1.08 वोल्ट के आसपास होता है। और वोल्टेइक सेल का ईएमएफ जो है उसको आप याद भी रखें, 1 वोल्ट से लेकर के या 1.1 वोल्ट से लेकर के 1.2 वोल्ट के बीच में होता है, एक जनरल रेंज है। तो यहां इन्होंने 1.08 दिया है जो 1.1 के काफी करीब है, तो ऑप्शन नंबर डी भी सही है। तो एक ही ऑप्शन हमारा गलत है, बाकी सारे सौ ऑप्शन हमारे सही हैं। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़े हम। Which of the following statement is not correct? कौन सा इसमें सेंटेंस है बेटा जो गलत है वो हमें बताना है। The direction of current is from negative to positive. बेटा ये कभी नहीं हो सकता। करंट की जो वैल्यू है हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होती है। The direction of current is from negative to positive terminal. ठीक है। The value of electric potential inside a solid sphere is. तो ये बेटा लास्ट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन में थोड़ा सा एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि इन्होंने सॉलिड स्फीयर के, के बारे में पूछा है, लेकिन जो ऑप्शन है सारे उन्होंने एक हॉलो स्फीयर यानी एक खोखले गोले के लिए दिए हुए हैं और ठोस गोले के बारे में पूछा है। ठोस गोले के अंदर आपको बता देता हूं मैं, ठोस गोले के अंदर जो हमारा वोल्टेज होता है ठोस गोले के अंदर जो हमारा वोल्टेज होता है, जैसे हम बात करें कि सर सतह पर एक मान होता है वोल्टेज का सरफेस पे, इसके बाद ये वोल्टेज घटता है, लेकिन गोले के अंदर ये वोल्टेज बढ़ता है और इसका जो मान है, इसका जो मान है वो मान लगभग लगभग सतह के मान से डेढ़ गुना हो जाता है केंद्र पे। मतलब सर गोले के अंदर अगर हम जैसे जैसे सतह से अंदर जाएंगे वोल्टेज का मान तो बढ़ेगा और केंद्र पे तो ये डेढ़ गुना हो जाता है सतह के। लेकिन यहां जो ऑप्शन आप देखेंगे तो ये सब्सटेंस पे डिपेंड करता है वोल्टेज, ऐसा कोई नहीं है, बिल्कुल ऑप्शन गलत है। मतलब अगर ये सॉलिड स्फीयर है तो पहला ऑप्शन तो गलत है ही, इनफाइनाइट पोटेंशियल हो नहीं सकता, जीरो पोटेंशियल हो नहीं सकता क्योंकि अंदर तो ज्यादा ही होगा उससे, कम तो होगा नहीं। Half of the surface, surface से आधा होगा, ये भी गलत है क्योंकि कम हो नहीं सकता। तो सर ये जो ऑप्शन आपको देखे रखे हैं ये सॉलिड स्फीयर के दिए ही नहीं है और आंसर शीट में आंसर भी इन्होंने हॉलो स्फीयर के हिसाब से लगाया है। आंसर इसका दिया गया है जीरो, लेकिन जीरो भी आंसर यहां पर नहीं हो सकता, ये आंसर शीट में हमको दे रखा है। तो ये जो क्वेश्चन है ये कैंसिल होने वाली कैटेगरी का क्वेश्चन है, इसको कैंसिल होना चाहिए था। लेकिन आप सॉलिड स्फीयर के आंसर्स को याद रखेंगे। सॉलिड स्फीयर के अंदर देखिए आंसर शीट में तो आंसर उन्होंने जीरो दिया था, लेकिन जो पोटेंशियल है अंदर हमेशा ज्यादा होता है, कम नहीं होता। आंसर शीट के हिसाब से इसका आंसर जीरो दिया हुआ है, ये आपको एक इंफॉर्मेशन में रखना है। लेकिन इसका करेक्ट आंसर भी याद रखना कि सॉलिड स्फीयर के अंदर, सॉलिड स्फीयर के अंदर हमेशा पोटेंशियल सरफेस से ज्यादा होता है, कम नहीं होता। ठीक है, यहां ये आंसर आप ऐसे अज्यूम कर सकते हैं कि जीरो होगा अगर इस बॉडी के ऊपर कोई चार्ज ही ना हो तो। अगर इस स्फीयर के अंदर कोई चार्ज होगा ही नहीं तो इसमें पोटेंशियल भी नहीं होगा और ऐसे केस में ये आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, लेकिन जनरली आपको ऐसा ऑप्शन नहीं देते, आपको ऐसे ही वैल्यूज दी जाती है कि अंदर जो सरफेस पे पोटेंशियल होगा सरफेस के अंदर वो ज्यादा होगा, कम होगा, जीरो होगा, इनफाइनाइट होगा। तो याद रखना अंदर वैल्यू हमेशा ज्यादा होती है पोटेंशियल की सॉलिड स्फीयर में, और हॉलो स्फीयर में अंदर भी उतनी होती है जितनी सरफेस पे होती है। तो ये सारे बात आप जानते ही हैं। तो अभी फिलहाल हम इसका आंसर जीरो मान करके चल सकते हैं, मान लेते हैं कि इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए तो आप उसमें ज्यादा वाला ऑप्शन ढूंढना कि सरफेस के अंदर ज्यादा है, सेंटर की तरफ जाओ तो पोटेंशियल बढ़ता है और सेंटर से दूर जाओ तो पोटेंशियल घटता है।
ठीक है, चलिए तो इसी के साथ हमारा आज का ये पेपर का फिजिक्स पोर्शन सॉल्व हो गया है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए पेपर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।